हेलो बच्चों, welcome to bestapproach। मैं हूं विपिन गुप्ता और मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं Mathematical Reasoning की जो शीट है हमारी, उसकी एक्सरसाइज नंबर 3 का न्यूमेरिकल नंबर 62। ओके, आओ भाई देखते हैं इस न्यूमेरिकल में क्या लिखा हुआ है। If the truth value of the Boolean expression this, एक बहुत बड़ा एक्सप्रेशन है वो सामने आपके नजर आ रहा है, इज फॉल्स। ये पूरा ऑपरेशन वो कहना चाह रहा है कि फॉल्स है, then the truth value of the statements P Q R respectively can be. क्या क्या हो सकती हैं पी और क्यू और आर की values, true false, false true, है ना, वो सब चीजें। तो ये पूरा एक्सप्रेशन आपका फॉल्स है। इस ऑपरेशन से हम लोग अपना वर्क स्टार्ट करते हैं। क्या क्या लिखा हुआ है, पी और क्यू, फिर लिखा हुआ है एंड ऑपरेशन है, क्यू इंप्लाइज आर, फिर एक एंड ऑपरेशन है नेगेशन ऑफ आर, और इस पूरे को एक डब्बे में फिर से बंद किया गया है और इंप्लाइज पी एंड क्यू, ये लिखा हुआ है। ठीक है, इस सिचुएशन को हम समझते हैं, पहले छोटे छोटे पार्ट में ब्रेक करते हैं। एंड ऑपरेशन यूजर है, ये बहुत अच्छी बात है, एंड से हम लोग आसानी से रिजल्ट पर पहुंच जाएंगे। फाइनली हम लोग ये देखते हैं कि पूरा एक बॉक्स है, box implies that P and Q, ऐसा कुछ है। ठीक है, और इस पूरे का रिजल्ट हमें गिवन है फॉल्स, इस बात को ध्यान में रखेंगे। अब ये पूरा रिजल्ट फॉल्स दे रहा है, तो इस पार्ट को अगर हम सॉल्व करते हैं तो क्या आता है, नेगेशन ऑफ दिस बॉक्स और पी एंड क्यू, ऐसा कुछ आता है। ठीक है, तो यहां पर रिजल्ट आ रहा है फॉल्स और ये हो रहा है और का ऑपरेशन। तो ऑब्वियस है कि ये जो बॉक्स है, एक्चुअल का जो बॉक्स है वो ट्रू हो, तभी तो उसका नेगेशन आपको फॉल्स मिलेगा, और फॉल्स का यूनियन फॉल्स के साथ लेंगे तो इसका मीनिंग ये हुआ कि इसका रिजल्ट भी आपको फॉल्स मिलना चाहिए। तो इसका रिजल्ट फॉल्स मिलने के लिए तो हमारे पास पी और क्यू आपस में अलग-अलग होनी चाहिए। अगर दोनों फॉल्स हैं, दोनों का इंटरसेक्शन है तो भी फॉल्स आ गया, एक कंडीशन। अगर दोनों ट्रू हैं उस केस में नहीं ले सकते, false true false true false तब भी फॉल्स। ठीक है, तो आपके पास ये पता चल गया है कि भाई आपको पी क्यू आर निकालना है, तो ये दोनों के बारे में पता चल गया कि दोनों आपस में इंटरचेंज है। अगर ये पी ट्रू है तो ये फॉल्स होगा, अगर ये फॉल्स है तो ये ट्रू होगा। तो दोनों एक नहीं हो सकते, मतलब दोनों फॉल्स नहीं हो सकते, तो सी ऑप्शन इसी पोजीशन पर रॉन्ग हो गया। ठीक है, एक एक से हम कट करते चलेंगे। अब ये जो अंदर वाला बक्सा है, जो बॉक्स है, वो रिजल्ट ट्रू देना चाहिए, तभी पूरा पूरा रिजल्ट आपको फॉल्स मिलेगा। तो इस बॉक्स के ऊपर बात करते हैं, ये मुझे चाहिए ट्रू। अब ये ट्रू कब हो सकता है, ये सारे पार्ट इंडिविजुअली ट्रू हो। आर पे जरा फोकस करते हैं, इस पूरे पार्ट को मुझे अगर ट्रू बनाना है तो सिचुएशन ये कहती है कि आर आपका फॉल्स होना चाहिए, तो नेगेशन ऑफ फॉल्स वाला करेंगे तो ट्रू आएगा। तो आर हमें पता चल गया कि आर हमारे पास क्या है, ट्रू है। नहीं, आर फॉल्स है क्योंकि नेगेशन लगा हुआ है ना, मैं नेगेशन की बात कर रहा हूं, तो आर हमारे पास फॉल्स है।
आर हमारे पास फॉल्स है तो उसका नगेशन ट्रू होगा। तो आर फॉल्स है, P Q R, R last में लिखा हुआ है, फॉल्स की सिचुएशन है। एक ये ऑप्शन, एक ये ऑप्शन बच सकता है, ये ऑप्शन यहीं पर कैंसिल आउट हो गया, दो ऑप्शन खत्म हो गए। अब हम बात करते हैं बी और डी के लिए, ठीक है। आओ भाई सिचुएशन पहुंचते हैं। आर के बारे में हमें पता चल गया है, इस वाले को हमने क्या करना है, ट्रू करना है, ठीक है। आर हमें पता चल चुका है कि आर फॉल्स है, तो आर मैंने पहले लिख दिया फॉल्स। इस ऑपरेशन को अगर देखते हैं तो ये और होता है और ये नगेशन ऑफ क्यू होता है, और इस पूरे का रिजल्ट हमें चाहिए ट्रू। इस पूरे का रिजल्ट ट्रू कब आ सकता है, जब ये वाला पार्ट आपका ट्रू हो जाए, और ये पार्ट ट्रू कब होगा, जब क्यू आपका फॉल्स हो जाए, ठीक है। तो क्यू फॉल्स हो गया, नगेशन ऑफ क्यू करेंगे तो फॉल्स हो जाएगा, फॉल्स फॉल्स, और ये सिचुएशन में आपको ट्रू मिल जाएगा, फिर उसके साथ फाइनल आंसर ट्रू आ जाएगा। हमें ट्रू ही चाहिए था, इसका मतलब क्यू क्या हुआ, फॉल्स हुआ। तो क्यू फॉल्स है इस वाली पोजीशन पर, क्यू फॉल्स है इस वाली पोजीशन पर, ये हम लोग देख रहे थे बी और ये डी, बी डी, तो आंसर आ गया बी, ठीक है। अगर आप चेक करना चाहते हो थोड़ा और आगे बढ़ सकते हो, क्योंकि क्यू के बारे में पता चल गया फॉल्स, तो अगर ये फॉल्स है तो ये पी को तो ट्रू होना ही पड़ेगा क्योंकि और ऑपरेशन है, ठीक है। वो तो हम इंटरचेंज वाली बात कर ही चुके थे। तो यहां पर आपके पास पी क्या आ गया है, पी ट्रू आ चुका है, क्यू फॉल्स आ चुका है, आर ऑलरेडी फॉल्स हम लोग डिस्कस कर चुके थे फॉल्स, तो फाइनल आंसर आपके पास आ चुका है option number B. Thank you.